सभी सातियों को मेरा प्यार भरा नवसकार आई से मैं आप लोगों के लिए के ऐसी सीरिज प्रारहम कर रहा हूँ जिससे आपको बोर्ड एक्जाम में सीधे के सीधे कोसंस देखने को मिलेंगे तो दोस्तों आज हम यूपी बोर्ड क्लाश 10 के अंतरगत जो आपका फर्स्ट फ्लाइट का फर्स्ट चैप्टर है अलेटर टू गॉर्ड दोयार बाइस और तेस में जो भी आपके सौट इंपोर्टेंट कोशन पूचे गए हैं उनका मैं आपको सौलूशन दिखाऊंगा तो आसान से भी बहुत ज़्यादा आसान सब्दों में यह देखने को मिलेंगे और यह हैं बिल्कुल मैं कंफर्म आपको सियोर्टी के साथ कहता हूँ अगर आपके बोड एक्जाम में कोशन बनेगा तो यहां से जरूर आपको एक कोशन जरूर देखने को मिलेगा तो आईए पहले कोशन का हम इसमें अध्यन करते हैं तो पहला कोशन है लैंचो को किस बात ने नाराज किया तो देखी 877 DJ कोशन पेपर में या 32 में पूचा गया है तो आप इसका अंसर लिखेंगे लैंचो हैड रुक्वेस्टेड गॉर्ड टू सेंड हिम अहंड्रेड पीजोज यानि कि लैंचो ने भगवान को 100 पीजोज भेजने के लिए निवेदन किया था बट लेकिन ही फाउंड ओनली 70 पीजोज इन दा लेटर लेकिन उसने पत्र में केवल 70 पीजोज को ही पाया ही थोट उसने सोचा दैट की दा पोश्ट ओफिस एंपलोईज जो डांक घर के कर्मचारी हैं हैड टेकन ले चुके हैं हिज 30 पीजोज उसके 30 पीजोज को दिस मेड हिम एंगरी इसी बात ने उसे नाराज किया आप चाहें तो एक स्क्रीन सॉट ले सकते हैं और देखते हैं नेस्ट कोशन को अगला कोशन आपसे पूचा है यानि कि पोश्ट मास्टर ने लेंचो के पहले पत्र का जो भगवान के नाम पर था उसका रिप्लाई क्यों दिया तो दोस्तों यहाँ 817 DN और तथा एक दो कोशन पेपर में और पूचा गया है आप कोड आराम से देख सकते हैं अंसॉल पेपर हो तो ठीक है तो आईए इसका अंसर हम लेखेंगे दा पोश्ट मास्टर वोज अ काइंड हर्टेड एंड एमियेवल मैन जो डांक पाल था वह दयालू और एक मिलनसार व्यक्ती था वह लेंचो का जो भगवान में द्रण विश्वास था उसके द्वारा भहूत इंप्रेश्ड आकर सित हुगा और उस विश्वास को बनाए रखने के लिए इसलिए लेंचो को देखते हैं वाट वॉई दा सिंगल हूप फॉर दा फैमिली ओफ लेंचो यानि कि लेंचो के परवार के लिए एक मात्र उंबीद क्या थी तो देखिए आप अंसर लिखेंगे दा सिंगल हूप फॉर दा फैमिली ओफ लेंचो बॉई दा हेल फ्रॉम गॉड यानि कि लेंचो के परवार के लिए एक मात्र उंबीद इस्वार से साहता थी वेकॉज क्योंकि इवन आफ्टर फेसें ग्रोइन यानि कि बरवादी का सामना करने के ब लेंचो का परवार बास्तम में दुखी नहीं था यहां इस्वार में अपार विश्वास होने के कारण था और वे बिल्कुल विश्वास में थे देट कि गॉड वोड हेल्प देम कि इस वार उनकी मदद करेगा आप चाहें तो दोस्तों एक स्क्रेंशॉट ले सकते हैं और देखते हैं अगले कोशन को अगला कोशन आपसे पूचा है वहाई वाज लेंचो एंगरी यानि कि लेंचो नाराज क्यों हो गया वहन ही रिसीब्ड दा लेटर जाव उसने लेटर को प्राप्ते किया यह भी दोयार 22 तता दोयार 30 के दो तिन कोशन पेपर में मैंने आपको इसे देखा है तो देखिए के सकांसर आप लेखेंगे लेंचो वाज एंगरी लेंचो नाराय था ओन काउंटिंग दा मनी धनको गिनने पर ही आस्क्र हंड्रेड पीजाज फ्रम गॉड उसने ईश्वर से सब पीजाज मांगे थे वट ही रिसीब्ड ओनली 70 पीजाज लेकिन उसने केवाल 70 पीजाज को ही प्राप्ति किया सो इसलिए ही थौट उसने सोचा देट दा पोश्टल एंप्लोईज हैड इस्टॉल अंदर रेश्ट आप मनी इसलिए उसने सोचा कि जो डांग घर के कर्मचारी हैं वह है सेस बचे हुए धन को चुरा चुके हैं अब चाहें तो इसका भी एक स्क्रीन स से मदद की गई थी 2022 एल पेपर कोड में इसे पूछा गया है तो आप अंसर लेखेंगे दा पोश्ट मास्टर आस्पर फॉर मनी फ्रॉम हिज एंप्लोईज यानि कि डांग पाल ने अपने कर्मचारियों से धन मांगा एंड और ही आलसो गेव आपार्ट आफ इस सेलरी और उसने भी अपनी तनख्वा का एक हिस्सा दिया और उसने अपने मित्रों को मदद करने के लिए प्रेरित किया और तभी सेंट दा मनी टू लैंचो तभी वहां लैंचो को धन भेजा दस इस प्रकार से ही वाज हेल्प उसकी मदद की गई तो यह पांच मोश्ट इंपोर्ट कोशन हैं यही 1232 में पूचे गए हैं इनके अलाबा अलेटर टू गौर्ट से कोई भी कोशन नहीं पूचा गया है सौट के अंतरगात नेस्ट वीडियो में लॉंग कोशन के साथ मिलेंगे वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से एक बार अवस्त बताएं अगर आपका रेस्पॉंस ठीक ठाक रहा तो यह सीरिस चलेगी अन्यता हम इसे ओफ कर देंगे थैंक्स पर वाचेंग टिल टेक कियर हैव फान